नमस्कार आप देख रहे हैं नेक्स नाइ न्यूज और मैं हूँ आपके साथ दिनेश कुमार उत्रप्रदेश के पूर मुख्यमंत्री अखिलेश यादव को खनन घोटाला मामले में CBI ने समन जारी किया था लेकिन 29 फरवरी को अखिलेश यादव को दिली CBI ने पूस्ताच के लिए बुलाया था इस अधार पर अखिलेश यादव ने CBI के सामने पेश ना होने का फैसला किया है आपको बता दे कि अखिलेश यादव ने लखनो मीटिंग का हवाला देते भी कहा है कि PDA की लखनो में आज पूर निर्धारी तेक मीटिंग होने वाली है और उस मीटिंग के मद्दे नजर वो तमाम चुनावी कारेकरमों को तैय करेंगे ऐसे में CBI के सामने पेस नहीं होने वाले हैं आपको बता दे कि देश के तमाम राजनेताओं के खिलाफ इस वक्त E.D. और CBI की विभिन घोटालों के मामलों में जाच चल रही है लेकिन अखिलेश यादव को चुनाव से ठीक पहले CBI की तरब से भेजगे अखिलेश यादव ने कहा है कि पिछले 10 सालों में यदि जबरदस्त विकास हुआ है तो आखिरकार फिर भारती जनता पार्टी को सरकारी जाच अजेंसियों का इस्तिमाल क्यों करना पड़ रहा है चुनाव के पास आते ही यहाँ पर भारती जनता पार्टी विपकसी नेताओं को दबोचने के लिए यहाँ पर ED और CBI जैसी एजेंसियों का इस्तिमाल करना शुरू करतेती है और यह पूर्ण तयासे चुनाव से प्रेरित है अखिलेश यादों के खिलाफ आपको बता दें कि CBI ने खनन घोटाला मामले में नोटिस बीते दिनों जारी किया था आज 29 फरवरी को उन्हें दिली दफ्तर पर बुलाया गया था लेकिन अखिलेश यादों वहां नहीं जाते हैं क्योंकि उन्होंने कहा है कि पार्टी का पूर निर्धारित पूर नियोजित एक कारिकरम है और इस दोरान वो PDA की मीटिंग लेने वाले हैं यानि पिछडा दलीत और अल्प संख्यक के तमाम समुदायों के नेता यहाँ पर इस मीटिंग में शामिल होने वाले हैं और अखिलेश यादों ने इस मीटिंग में जाने का फैसला नहीं किया है आपका बता दे कि भारती जनता पार्टी के तरफ से यह आरोप लगाया गया था जिस वक्त CBI ने नोटिस दारी किया था कि यहाँ पर समाजवादी पार्टी के तमाम नेता तमाम तरहें के घोटालों में फसे वे हैं यहां तक कि खुद अखिलेश यादव जो कि सपा के राष्ट्रिय अध्यक से हैं वो भी इस मामले में शामिल हैं और अब ED और CBI के जाच उनके खिलाफ कड़ी होने वाली है अब देखना यही होगा कि अखिलेश यादव का नाम भी क्या उन्ही नेताओं की सूची में शामिल हो जाएगा जिन नेताओं ने पिछले दिनों ED के तमाम नोटिस का जवाब नहीं दिया जिसमें हेमंत सोरेन की तो गिरफतारी हो चुकी है लेकिन दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद के जिरिवाल को भी आठ नोटिस भेजे जा चुके हैं अब देखना यही होगा कि समाजवादी पार्टी किस तरीके से इस पूरे घटना करम पर आपना रुख स्पष्ट कर पाती है फिल्हाल इस खबर में इतना ही देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहें नेक्षन इन्जू